23 मई को होगी मायावी राहु और शुक्र की युति। दो अशुभ ग्रहों की युति किन पांच राशियों की बदल देगी जिंदगी? किन पांच राशियों के संबंधों में आएगा बदलाव? किन पांच राशियों की मौज ही मौज रहेगी? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा, मेरे साथ आचार्य Mayank Sharma जी।
धन्यवाद कविता जी, सभी दर्शकों का मसूरी से बहुत बहुत स्वागत है और हार्दिक अभिनंदन।
इस बार शुक्र के Rashiparivartan करते ही मेष राशि में खासकर राहु और शुक्र की युति बन रही है और कहते हैं कि जब जब राहु और शुक्र एक साथ आते हैं तो व्यक्ति के जीवन में उसके संबंधों में खासकर उसको सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं और नतीजा ये होता है कि व्यक्ति के जीवन में भोग विलासिता चरम पर पहुंच जाता है। और ऐसे में वो कौन सी पांच राशियां हैं जो राहु और शुक्र के प्रभाव से सबसे ज़्यादा प्रभावित रहेंगी, खासकर अपने निजी संबंधों को लेकर, अपने वैवाहिक और प्रेम प्रसंग के संबंधों के मामले में, यही आज हम जानेंगे मयंक जी से। तो मयंक जी, सबसे पहले तो मैं यही समझना चाहूंगी कि आखिर क्यों राहु और शुक्र की युति को व्यक्ति के भोग विलासिता से जोड़ा जाता है?
देखिए, राहु और शुक्र का एक साथ बैठना पहले तो ज्योतिष में हम कहते हैं कि शुभ नहीं माना जाता है, क्योंकि कहा गया है कि राहु किसी भी चीज पे ग्रहण लगाता है।
जी। हम्म।
सूर्य के साथ बैठता है तो ग्रहण दोष बनता है, हाँ, चंद्रमा के साथ बैठेगा तो चंद्र ग्रहण बनता है, या आपकी कहना चाहिए चंद्र चंद्रमा से संबंधित चीजों को कम करता है।
सूर्य ग्रहण भी लग जाता है। हम्म। जी।
सूर्य के साथ बैठ के पिता के सुख में कमी करेगा ये।
हम्म।
जो लोग राजनीति में है, सामाजिक मान प्रतिष्ठा जिनकी बढ़ी हुई है, अगर उनकी कुंडली में सूर्य और राहु का योग हो तो वो ग्रहण लग जाएगा और जिस भाव में ग्रहण लगेगा उस भाव से संबंधित कमी करेगा।
जी। हम्म। हम्म।
ऐसे ही सूर्य और शुक्र, शुक्र स्त्री का कारक ग्रह है, शुक्र एक स्त्री कारक ग्रह है। पुरुष की कुंडली में अगर शुक्र राहु की युति हो जाए और अगर ये ऐसे में शुक्र नीच का हो, राहु नीच का हो या राहु शत्रु राशि में हो तो वैवाहिक जीवन में परेशानियां करता है, वैवाहिक सुख में कमी करता है।
हम्म। जी। हम्म।
और आप देखेंगे कि विवाह होने में भी बहुत देरी होती है। विवाह के बाद भी पति पत्नी के बीच में परस्पर सामंजस्य नहीं बना रहता है और विवाह के उपरांत ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में भी लिंक हो जाता है, क्योंकि शुक्र जो वैसे ही वासना प्रिय ग्रह है, वासना का कारक है, और मेष राशि में मंगल की राशि में बैठ के ये अपनी वासना को बढ़ाएगा, ऊपर से राहु उसमें और बल दे रहा है, तो आप समझिए कि ये चार गुना चीजें बढ़ेंगी, जिसके कारण परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है और बदनामी का योग भी बन जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
राहु शुक्र की युति क्या है, अपने ही धोखा देंगे। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में राहु शुक्र की युति होती है तो उनको अपनों से धोखा मिलता है, यानी कोई अपना खास ही उनका कहना चाहिए नुकसान पहुंचाएगा।
जी। हम्म।
जिस पे आप भरोसा करेंगे वही आपका भरोसा तोड़ सकता है। तो इसलिए संभल कर चलने की जरूरत है। इस सब के बावजूद भी कुछ राशियों को ये बड़ा जबरदस्त लाभ देगा। जहां ये केंद्र त्रिकोण में बैठेगा वहां ये धन लाभ भी देगा, ऐश्वर्य भी देगा, प्रेम संबंधों में वृद्धि भी करेगा, सुख साधन भी बढ़ाएगा।
जी।
लेकिन राहु शुक्र की युति में बारह राशियों को एक सलाह दी जाती है, सभी के सभी नियंत्रण में रहें।
हम्म।
भोग विलासता एक सीमित दायरे तक तो अच्छी रहती है, अगर उससे ज़्यादा बढ़ जाए तो वो बदनामी और नुकसान का कारक भी बनती है। तो इस चीज को संभल कर चलने की जरूरत है, ये सब आप ध्यान में रखिएगा।
जी। हम्म। तो मैं ये हम इसमें जिन पांच राशियों को ले रहे हैं उस वो किस तरह से राहु शुक्र से सबसे ज्यादा प्रभावित होगी, इसको लेकर हम आगे कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो पहली वो राशि कौन सी है?
देखिए, पहली राशि है मेष राशि। क्योंकि लगन में शुक्र बैठेंगे तो निश्चित रूप से ये इस समय आपके स्वास्थ्य को अच्छा करेंगे, खूबसूरती को बढ़ाएंगे, मान सम्मान की वृद्धि करेंगे, प्रेम संबंध में वृद्धि होगी, वैवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा और विवाह के आपके योग भी बनेंगे, काम कारोबार भी अच्छा रहेगा, यहाँ आपका भाग्य भी साथ देगा।
जी। हम्म। जी।
लेकिन राहु शुक्र की युति के कारण आपके मन में कहना चाहिए काम वासना के प्रति लालसा और ज़्यादा बढ़ जाएगी या आपका मन इधर उधर भटकेगा, तो उस चीज से मेष राशि वालों को बचना चाहिए, अन्यथा गृहस्थ जीवन चौपट हो जाएगा।
हम्म।
ये यहाँ राहु करवा देगा। अब आप कह रहे हैं कि आचार्य जी आपने तो बहुत अच्छा बताया, लेकिन अगर आप काम ही गलत करेंगे तो फिर क्या ग्रह क्या शुभ फल देगा?
हम्म। जी।
ग्रह उल्टा अशुभ फल देगा या राहु नुकसान करा बैठेगा, बदनामी हो जाएगी, आप एक्सपोज हो जाएंगे।
हम्म।
तो संभल के चले, गलत कार्य बिल्कुल ना करें इस समय पे।
दूसरी राशि कौन सी है?
देखिए, दूसरी राशि है मिथुन राशि।
हम्म।
मिथुन राशि वालों को इस समय जबरदस्त लाभ मिलेगा क्योंकि इनके लाभ स्थान में ये योग बन रहा है।
हम्म।
लाभ स्थान में कोई भी ग्रह बैठा हो, भले एक दूसरे के शत्रु क्यों ना हो, लेकिन वो दोनों ग्रह लाभ देंगे और ये तो दोनों मित्र ग्रह हैं, तो लाभ के योग बनेंगे, संतान प्राप्ति के योग बनेंगे, संतान की तरक्की होगी।
जी। हम्म। हम्म।
अगर अभी तक आप सिंगल हैं तो आपके जीवन में किसी व्यक्ति की एंट्री हो सकती है। लव रिलेशनशिप जो है आपके मजबूत होंगे और आपका काम कारोबार भी जो है बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
लेकिन इस समय आपको क्या करना है कि ग्यारहवां भाव जो है बड़े भाई के साथ किसी भी तरह के वाद विवाद से बचें और भोग विलासता पर थोड़ा संयम बरतें।
हम्म। तीसरी राशि?
देखिए, तीसरी राशि जो इस समय आ रही है वो तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए ये योग बन रहा है सप्तम भाव में। ये इनके काम कारोबार के लिए बहुत अच्छा है। राशि का स्वामी सप्तम भाव में जाएगा तो बिजनेस बढ़ाएगा, नौकरी भी अच्छी रहेगी।
हम्म।
कार्य व्यवसाय में परिवर्तन करना चाहते हैं तुला राशि वाले तो ये अच्छा समय रहेगा और ये आपके लिए प्रेम संबंधों के लिए भी अच्छा है और आपके वैवाहिक जीवन के लिए भी अच्छा रहेगा।
हम्म।
लेकिन राहु की यहाँ स्थिति शुक्र के साथ कभी-कभी जीवन साथी के साथ छोटा मोटा मनमुटाव की स्थिति भी पैदा कर सकती है।
चौथी राशि कौन सी है?
देखिए, चौथी राशि जो आ रही है धनु राशि। धनु राशि वालों के पंचम भाव में ये योग बन रहा है। तो अगर आपके प्रेम संबंधों में कोई खटास चल रही थी तो शुक्र के यहाँ आते ही वो जो खटास है वो मिठास में बदल जाएगी, आपके प्रेम संबंध मजबूत हो जाएंगे।
जी।
अगर अभी अगर आप सिंगल हैं तो इस समय आपका रिश्ता भी तय हो सकता है और रिश्ता अगर तय हो चुका है तो विवाह की बात पक्की हो जाएगी। तो कुल मिलाकर धनु राशि वालों के लिए ये समय प्रेम संबंधों के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा है।
हम्म।
संतान की तरक्की होगी, संतान की तरफ से कोई खुशखबरी मिलेगी, कार्य व्यवसाय में भी इस समय आपको बड़ी सफलता मिलेगी।
हम्म। पांचवी राशि और वो आखिरी राशि कौन सी है?
देखिए, पांचवी और आखिरी राशि जो हमने चुनी है वो है कविता जी मकर राशि।
हम्म।
मकर राशि वालों के चतुर्थ भाव में ये योग बन रहा है तो शुक्र चतुर्थ भाव का कारक है। यहाँ शुक्र आते ही सुख साधन बढ़ाएंगे, मकान का योग बन जाएगा, वाहन लेना चाह रहे हैं तो वाहन का योग बनेगा, आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, काम कारोबार की आपकी तरक्की होगी, सुख साधन भी आपके बढ़ेंगे।
जी। हम्म। जी।
लेकिन मकर राशि में चतुर्थ भाव हमारे मन का होता है, जब मन पे राहु बैठेगा शुक्र बैठेगा तो वासना जो है चरम पे जा सकती है, तो थोड़ा संभल कर आपको चलना होगा, अपने ऊपर नियंत्रण रखना होगा, अन्यथा परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है।
जी। तो देखिए, ये आज हमने Mayank Sharma जी से जाना कि मेष राशि में बन रही खासकर शुक्र की और राहु की ये युति किस प्रकार से इन पांच राशियों को इनके खासकर भोग विलासिता, इनके संबंधों को लेकर नजरिए से इनको सबसे ज्यादा प्रभावित कर सकती है। मयंक जी, ऐसे में जाते जाते क्या कुछ उपाय अगर आप इन लोगों को बताना चाहें?
देखिए, यहाँ पर अगर वैसे तो सभी राशियों को ये उपाय करने चाहिए और जिनको आ, आ, कुछ ऐसी राशियां हैं जिनको खासकर ज़्यादा उपाय करने की आवश्यकता है, जैसे जिसमें वृषभ राशि है, कर्क राशि है, कन्या राशि है और अगर बात करें मीन राशि है, ये राशि वाले अगर ये उपाय करें तो उनको विशेष लाभ मिलेगा।
हम्म। जी। हम्म।
देखिए, राहु के दुष्प्रभाव को कम करने के लिए भगवान शिव की आराधना करें, शिव चालीसा पढ़ें, ओम नमः शिवाय का पाठ करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
जी। हम्म।
प्रत्येक सोमवार को आपको शिवलिंग पर कच्चा दूध, शहद, गंगा जल या बेलपत्र मिल जाए वो जरूर चढ़ाएं, जिससे कि शुभ फलों में आपकी वृद्धि होगी।
चलिए, इसी के साथ मुझे Mayank Sharma जी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।